बी एसी फर्स्ट एर के सभी विध्यारतियों को नमस्कार साथियों आज हम डिसकस कर रहे हैं बी एसी फर्स्ट एर के इंपोर्टेंट कुशेन जो के एक्जाम में आने की पूरी-पूरी संभावना है अगर ये जो इंपोर्टेंट कुशेन बताया जा रहे हैं अगर इनको सही ढंग से व्योसित तरीके से अगर याद किया जाए तयारी की जाए तो संभाव ना रहेगी आपके अच्छे मार्क सा आने की B.A.C. फस्टेयर के एक्जाम में बहुत अच्छे नमबर आने की संभाव ना रहेगी लगबग लगबग ये क्जाम में बार बार पुछे गए है उनी का प्रशनों का सार है पुराने पेपर में जो पुछे गए है ये प्रशन कई बार पुछे गए है तो उनको यूनिट वाइज आपके लिए दिया गया है यूनिट वाइज बताया गया है कुल मिला के इन प्र लिखिए फिर हैं बायल से चाल सो और वेगोड्रों का नियम लिखिए अवस्था का सातत्य CO2 के उधारन से समझाना है आपको वन्डरवाल समीकरन की सायता से PC, VC वर TC की घंणा कीजिए क्रांतिक परिगटना क्या है आदर्शी गेस क्या है आदर्शी विभार से गेसो का विश्चलन को समझाईए आदर्शी गेस समीकरन समझाईए टिपड़े लिखना है आपको शार्ट नोट से लिखना है शार्ट नोट से में आपको बताना है ओसत मुक्तपत क्या है संगट्य आवरती क्या है संगट्य व्यास क्या है संगट्य संख्या क्या है क्रांतिक ताप का निर्धारन कैसे किया जाता है और क्रांती की स्विरांग क्या है जब उपन चलते हैं यूनिट 2 में चलते हैं तो यूनिट 2 में द्रव क्रिस्टल किसे केते हैं ये हैं द्रव क्रिस्टल किसे केते हैं इसके प्रकार समझाईए द्रोवों की सनशना का आईरिन बरनेल वा इसकाट का सिद्दान्द द्रोवों की गुन समझाईए यह जो है यहाँ पर द्रोव क्रिस्टल है द्रोव क्रिस्टल द्रोव की सनशना की व्यक्या आईरिन बरनेल वा इसकाट का सिद्दान्द समझाईए साथ खंडी सेल, थर्मोग्राफी, मिजोमार्फिक अवस्था, पर टिपने लिखिए, हाइडोजन बंद में इसके प्रकार लिखिए क्रिश्टल इठो, समदेशिक्ता वे विशमदेशिक्ता क्या है? अगला क्युष्य ने समदेशिक्ता अनुपात, बिंदू दोष और अशुद्धी दोष क्या है? अंतरा फलक कोणों के इस सिर्धा का नियम क्या है? इकाई सेल के बार में भी पूछ सकते हैं? गणी क्रिश्टल तंत्र में कितने प्रकार की क्रिश्टल जालक है? परिमे घातांका नियम, शाटकी दोश और फ्रेंकल दोश ये important topic हो गए अब बात करते हैं unit 3 की unit 3 में पूछा जाता है बहुत से बार अभिक्रिया की कोटी के निर्धान करने की विधी लिखिए कोन से भी प्रतम कोटी द्विती कोटी है ना इनके निर्धान की विधी शुन्य कोटी के अभिक्रिया तथा वेग इसरांग का वेंजक वित्पन कीजिए प्रतम कोटी के अभिक्रिया का वेग इसरांग का वेंजक दीजिए द्विती कोटी के अभिक्रिया तथा वेग इसरांग का वेंजक दीजिए इन तिनों में से एक अभिकारक से प्रारामिक सांदन पर निर्बार नहीं करता है इस पश्टी कीजिए अगला क्यूशन है सक्रियन उड़ जाता था हरी ने समिकरन पर शार्ट नोट से लिखे मेरी बात समझ में आई होगी तीन ये हो गई अब आगे बात करते हैं आगे डिस्कस ये जो हैं चोथी रूट की क्विशन नोट किजी आप रेडियो एक्टिता से आप क्या समझते हो रेडियो सक्रियेक्टा का मापन की गाईगर गनित्र विध्री का वरण कीजिए अगला क्यूशन है radioactive victim चिरनिया क्या है समझाईए समस्थानिक तता इसके प्रकार का तता पुर्थक करन की वीधिया लिखिये समभारिगाम सम न्यूट्रियानिक किसे किते हैं चाहो तो इसक्रिंशाइड ले सकते हो नाभी की अभी करिया क्या है radioactive ता के अनुप्रयोग लिखिये रेडियो कारबन डेटिंग क्या है सोड़ी का समुविस्साबन नियम क्या है अलफा बिटा किरुनों का उस्सरजन फिर आगे बढ़ते हैं नाभी के विखंडन और नाभी के सेले नाभी क्रिया ये क्यूशन है यूनिट चार के फिर यूनिट पाँच के ये क्यूशन है आपके सामने द्रव्यान उपाति क्रिया का नियम क्या है तता केपेवा केसी में संबन बताए लिश आते लिए का सिद्दान तता इसके अनुप्रियोग लिखे कोलाइड क्या है इनका वरीकरन लिखे ये शार्ट नोट्स हैं पायल पायस जेल पायस जेल स्वर्न संख्या ब्राउनी गती टिंडल प्रभाव साबून की से इच्छे कारे क्रिया हरड शुल जे गनियम विद्यूत कर्ण संचलन कोलाइडों के अनुप्रियोग ये हो गया भी या फिजिकल केमेस्टी के सारे क्यूशन कंप्लेट अब बात करते हम इससे आगे बढ़ते हैं और इन औरगेनिक क्यूशन की बारे में डिसकस करते हैं चलिए ये है इन औरगेनिक के इंपोडेंट क्यूशन इन औरगेनिक केमेस्टी जो 2020-21 में पहली विट के क्यूशन है क्वांटम संक्या क्या है इसके प्रकार लिखिए तता नाइट्रोजन के सभी इलेक्टान की चारों क्वांटम संक्या है बताइए फिर बात करें आगे परमानवी कक्षक क्या है ऐसपीडि कक्षोकों के आकरती मअ भी विन्यास की वैक्षय कीजिए आयनन विभव क्या है इसे प्रभाईउत करने वाले कारक समझाज़े श्रू ढिंजर समीकरण इसका मैने वीडीओ भी बना रखाए क्या है समीकरण युत्पन कीजे तता साही वा साही स्क्वार का भोतिक मौहत्व की व्याख्या कीजे बहुत सारे वीडियो भी बने हुए आपको मिल जाएंगे चैनल पर हाइदन बर्ग की अनिश्टता का सिद्दान्द डी ब्रोगली समीकरण रचोवाद बने हैं पर इनके अधिक टोपिक के आपको वीडियो भी मिल जाएंगे आप आसानी से आपर जाके पढ़ सकते हो इलेक्टाइ निवन योगिक से क्या समझते हो को डाइब औरन के उपर वीडियो बना रखा है बीटोई सिंश्टा समझाए बीसे य त्री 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 पूजी समतलीए जब के छी त्री त्री पूजी पिरामीड है सभी जकता आबंद शिद्धानत क्या है इसके नियम लिखिए एमोटी की विशिष्टाइं लिखिए नाइट्रोजन अक्सिजन सी ओ एनो ओ टू प्लस के उर्जा इस्तर आरेक बनाईए तथा आबंध कोटिस बताईए इसके भी वीडियो में ने बना रखें बॉंड ओर्डर आबंध कोटिस से रिलेटेट सभी के मिल जाएंगे आपको स से समझाना है वीडियो मिल जाएगा विसे वीडियो सिद्धान को समझाईए टिपने लिखिए आबंध उडजा आबंध लंबाई आबंध कौन सहसायोजग बंध का परतिशत आयनिक लक्षन समझाईए ओके फिर बात करते हैं यूनिट तीन में यूनिट तीन में आपको शोटकीर फ्रेंकल दोश को उदdaughter साहिए वन्टर्वार्स बल की प्रकार समझाईए लिबाई बल क्या है ये भी समझाना है आपको बोडनहबर रत्रफ में समझाइए उधार्न साहीत एक से एफ 2 एक से एक से एफ एक सिक्स में संक्रण वह संचना को समझाइए चलिए यह हो गये है इसके संगत यहार के अगली चलते हैं यहार के कारण इस पश्टी कीजिए एस ब्लाक के तत्मों के जेवित तंत्रों में कारियों की विवेचना कीजिए शारी तता शारी मर्दाद हतों के निमलेखित गुणों की तुलना कीजिए कौन-कौन से इलेक्टरिम उन्यास, आयनन उर्जा, ज्वाला का रंग, आक्सिकन आउस्था, पर्मानवी तिज्जा, धन्विद्यूति गुण चोथा क्यूशन है इस यूनिट का, चोथी यूनिट का समूँ 15 के तत्मों के गुणों की तुलना कीजिए किजिएगा बिल्कुल, अक्रियोग मुर्भाव क्या है, बोरान वा सिलिकॉन के मद्धिविकर्ण संबंद बताईए हेलोजन समूँ, मतलब सत्रवा समूँ, के गुणों की तुलना कीजिए फ्लोरीन के असंगत युहार के कारण इसपष्ट कीजिए अब बात करते हैं, यूनिट फाइफ की, यूनिट फाइफ में जो हैं, इन और्गेनिक यूनिट फाइफ, यूनिट फाइफ में अंत्रा हेलोजन योगिक क्या है, इनकी सनशना समझाईए अंत्रा हेलोजन योगी क्या है इनकी सनशना समझाईए इंट्रा हेलोजन योगी जो 12 में पढ़ चुके है कुछ टोपिक जो है क्लास 11 की कुछ 12 थे के ऐसे करके बीएसी 1st येर में अधिकता टोपिक मिलते जुलते है डाइ बोरेन के बनाने की विदिया तता सनशना समझाईए फुल लेरिन क्या है इसकी सनशना कारबाइट क्या है इसका वरिय करण आयनिक कारबाइट अंत्राकाश्य कारबाइट साथ साथ जो कारबाइट क्या है इसको समझाना है बोरेजीन या कार्मनिक बेंजीन बनाने की विधियां तथा गुण लिखिए ये भी क्यूशन important है तो साथियों इस प्रकार से आपके इन और्गेनिक के क्यूशन भी complete हो चुके हैं अब बात करते हैं लास्ट में आपके पास और्गेनिक के मस्ट्री के important question की ये आगये और्गेनिक के मस्ट्री के important question धन्गर chemistry lectures चलिए अधिकतर वीडियो अविलेबल होंगे आपको धन्गर chemistry lectures यूट्यूब चैनल पर बात करें अब आगे unit first organic chemistry की 2020 में आने वाले question है ये शार्ट नोट से इन में से कुछ न कुछ तो पूछा ही जाएगा 100% प्रेरिक प्रभाव अतिसायुगमन मैसोमेरिक प्रभाव आबंद लंबाई आबंद उर्जा आबंद कोन अनुनाध हैड्रोजन बंद यहाँ से कहीं न कहीं एक तो शार्ट नोट से एक दो पूछे ही जाएगी इसमें से नेक्स्ट है संक्रन क्या है इसके नियम लिखिए तथा एथेन संक्रन क्या है इसके नियम लिखिए एथेन एथेन एथेलीन और एकसिटिरीन में संक्रन को समझाईए नेक्स्ट है कारबनिक अभी किरिया की प्रकार लिखिए यह है यूनिट फरस्ट के सारे क्यूशन इसक के टायन कार्बेनियन मुक्तम उलग परमानमी आर्बिटलों की आकरती समझाईए यूनिट टू में कुशन देखिए ये यूनिट टू के इंपोरेंट कुशन है इसक्रिंशाट ले सकते हो एलकेन बनाने की विदियां तथा रासानी गून शाट नोट से हैं गूर्जबिक्र कार्बोक्स लिकरन Kauf लिकर इंग एल्योगर möक्से लिकरत्यान देखिए यूनिट तीन के इंपोर्टंक उर्गेनबंशन बनाने की विदियां 17 एलकीन बनाने की विधिया उसमें एलकॉल के निरीजली करन से केसे बनाएंगे आप एलकीन को एलकील हेलाइड के विई हइडरो हेलोजनी करन से केसे बनाएंगे फिर अगला क्यूशन आपके छप गया है exam में एक तरह से ही किया सकते है अधिकतर पुछा जाता है मारको निकाफ था एंटि मारको निकाफ का नियम क्या है फिर बात करें साइक्लो एलकीन की योगात्मक आक्सिकरण वह पृतिस सापना भी क्रियाए क्या है बहुली करण क्या है पॉलिथिन बनाने की विधी समझाईए फिर क्यूशन आता है सेड़ जेप सापका नियम लिखिए किसका नियम लिखिए सेड़ जेप का नियम लिखिए यूनिट तीन की एक क्यूशन हो गए यूनिट तीन में कुछ क्यूशन और है देखिए एपोक्सी करन क्या है बताईए एपोक्सी करन क्या है ब्यूटर डाइन बनाने की विधी सनशना समझाईए ब्यूटर डाइन पर 1-2-1-4 योगात्म गुतपाद बहुत ज़्यादा इंपोरेंट क्यूशन है 1-2-1-4 योगात्म गुतपाद बनाने की क्रिया विधी फिर आता है डिल से एल्डर अभी क्रिया संचे डाइन क्या है सनशना बताईए तो अधिकतर क्यूशन भाईया इंपोर्टेंट ही है इंपोर्टेंट ही है अब बात करते हैं यूनिट 4 के यूनिट 4 के ये इंपोर्टेंट क्यूशन है आप स्किन शॉट ले सकते हो एलकाइन बनाने की विधियां सरचना तथा रासानिक गून लिखे एसेटिरीन का अमले सभाव एवं बहुली करन समझाईए एलकिल हैलाइट बनाने की विधियां तथा रासानिक गून लिखे क्लोरोफार्म तथा कार्बन टेटा क्लोराइड बनाने की वीधियां लिखिए रासा निकून सता उप्योग भी लिखिए SN1 वे SN2 अभीक्रिया की क्रिया वीधि समझाईए कार्विलेमिन अभीक्रिया वर रिमर्टिमेन अभीक्रिया लिखिए वेरी गूड बहुत ज़्यादा इंपोरेंट क्यूशन है अब यूनिट फाइप में चलते हैं यूनिट फाइप के ये जो इंपोरेंट क्यूशन है बेटा अनुकरम नियम को समझाईए जामिती समाईवियों के नामकरन की E वज़ेट पद्यति समझाईए किरेलता क्या है, इस्टोरियोजनिक के अंदर क्या है, परतिवीम रूप क्या है, दुरुमन गुरुन क्या है, थ्रियोएम एरिथ्राइस ओमर क्या है फिर प्रेशनकरमांग चार शार्ट नोड़ से, सहर्स प्रक्षयपनसुत्र, न्यूमेन प्रक्षयपनसुत्र, फिशर प्रक्षयपनसुत्र, फ्लाइंग वेश सुत्र वाल्डन पति लोमन क्या है? नामकरण की आर्व ऐस पत्वती समझाईए रेसे मी करन जायमिती समा रेसे मी करन और जायमिती समा वता समझाईए समतर दुरूइत प्रकाश क्या होता है तो ये हैं साथियों B.A.C. फश्टियर के मैंने आपको फिजिकल केमेस्ट्री, इन और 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 केमेस्ट्री के सभी important question मैंने आपको बता दिये है अच्छी तरह से तैयरी कीजिएगा और एक्जाम में अच्छे marks लाइए, सफलता हसिल कीजिए best of luck और सभी जो वीडियो देख रहे हैं जिन बच्चों ने पूरा वीडियो देखा हैं अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्क्राइब कर लिजेगा और बेल आइकन को प्रेस कर देजेगा ताकि जब भी कोई नया वीडियो आए आपके पास सबसे पहले मुझे और वीडियो को लाइक कर दीजेगा ठीके तो अच्छी तरह से आप प्रेप्रेशन कीजेगा और सारे जो वीडियो है इसमें अधिकतर टॉपिक के वीडियो मेरे चैनल पर आप गर आप ढूंडोगे प्लेलिस्त में ढूंडोगे अधरवाइथ अधर वीडियो में भी धिरे धिरे ढूंडोगे तो अधिकतर टॉपिक आपको मिल जाएगे धन्यबास साथियो मिलेंगे भी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाए